बागेश्वर धाम की महराज यानि पंडित धुरेंड कोशी शास्त्री इंदेनों काफी सुर्ख्यों में हैं लेकिन इस बार बाबा बागेश्वर शादी को लेकर चर्चा में आ गए जी हाँ, क्यूंकि MBS की एक शात्रा बाबा के प्रेम में दीवानी हो गई हैं और उनसे शादी करना चाहती हैं और शात्रा शिवरंजनी 16 जून को बागेश्वर धाम पहुंचेंगी और बहां धिरेंद्रुष शास्त्री के सामने अपना प्रस्ताओ भी रखेंगी आपको पुरी रिपोर्ट दिखाते हैं कि आखिर क्यूं कहा जा रहा है कि बाबा की बारा दाएगी बाबा बागेश्वर की शादी एक बार फिर से सुर्कियों में आ गई है शादी की बात से ही वो दूरी बना कर चलते हैं लेकिन एक बार फिर ये सवाल उनके पीछे पड़ गया है जिससे आसानी से बजबाना इस बार बाबा के लिए मुश्किल होने बाला है ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि कोई है जिसके बारे में कहा जा रहा है क्यों बाबा बागेश्वर सरकार यनि पंडित धिरेंदर शास्त्री से ब्याह रचानी की हसरत दिल में पाले उनके धाम की दरफ पूझ कर चुकी है तीवी स्क्रीन पर भगवा कपड़ों में दिखाई दे रही ये हैं शिवरंजनी तिवारी इनके बारे में कहा जा रहा है कि एक बड़ा संकर्प लेकर बाबा के दरफ पर पहुचने वाली है ये गंगोत्री धाम से सेर पर गंगाजल का कलश लेकर निखनी है 16 जून को शिवरंजनी बाबा बागेश्वर के दरफ पर पहुच जाएंगी शिवरंजनी से जब बाबा बागेश्वर से शादी के बाद पूछी गई तब उन्होंने बहुत भी घोल मोल जवाब दिया लेकिन इतना जरूर कह दिया कि वो 16 जून को जब बागेश्वर धाम पहुच जाएंगी उसी के बाद इस रहस से परदा अटेगा सब्सक्राद ऑल्क करें जरूर करें कि अब बुतिन आपको जबसे मैं ऐसमें कलश रखाएं, तब से करगा कि पूरिंग हो रहा है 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 कि हरी कलश शैत्रा इसलिए क्योंकि मैं अबर्बान के कोशिश कर रही हूँ ह। कई लोग कह रहे हैं कि मैं अपने हाथों में फूलों की माला लेके जा रहे हूं जो कि मैं पंडी फुड़ी शास्त्र जी के गले में डालने वाली हूं तो देखें मैं सभी लोग को बताना चाहूंगी जो महाराश्री हैं अंतर्यामी हैं प्राणनाथ हैं करना लिभाने हर किसी के बन के बाद परचान लेते हैं तो मैं सभी को कहूंगी कि आप सूरा जोट तका वेट ही हैं खुद बाबा बागेश्वर यानि पंडित धिरेंद किष्ण शास्त्री कई बार अपने शादी के बाद से खंडर कर चुकी हैं लेकिन उनकी प्रशंसक शिवरंजनी तिवारी आपनी नई मंजिल की दरब बढ़ चुकी हैं इतना ही नहीं शिवरंजनी पंडित धिरेंद्र शास्त्री के लिए प्राण नात शब्द का भी जिक्र कर रही हैं। तो एक बार फिर सवाल हवा में तैर रहे हैं। परदा उठ जाएगा। शिवरंजनी MBBS की छात्रा हैं और दो साल से वो बाबा वागेश्वर सरकार को फॉलो कर रही हैं। बचपन से यो आध्यात्म से जुड़ गई। चार साल की उम्र से वो भजन गा रही हैं। और आठ साल तक संगीत की शिक्षाविली है। मैं कुछ भी नहीं कहूंगी जो भी बताएंगे मारे महराश्य बताएंगे। मैं क्यों कुछ कहूं। बागेश्वर धाम सरकार धिरेंद्र शास्त्री किसी परिचे के मोहताज नहीं। देश दुन्या में उनके करुणों की संख्या में फैन है। उनका दिव्वे दर्वार पूरे देश में लग रहा है। इससे हर तरफ उनके दर्वार की धूम है। बाबा हिंदु राष्ट का संकल पले कर देश भर में घूम रहे हैं। लेकिन उनके फैन्स में उनके प्रति जबरदस्त दीवानगी देखने को मिल रही है। शिवरंजनी तिवारी भी उनके दर्वार में जाने की तमन्न रखती है। 16 जून को बाबा के दर्वार में फिर कुछ बड़ा होने के आसार है। क्योंकि बाबा बागेश्वर सरकार के साथ शिवरंजनी की कसित शादी पर 16 जून को सच सामने आएगा। चित्रपूर्ट से अकले शिवरंगर के रिपोस्त लिउसेदी।